अब दोस्तों आप देख सकते हैं item viewed, item added, item purchased, item revenue, transaction, इस तरीके से आपको पूरा डेटा जो है 48 घंटे के बाद देखने को मिलने लग जाएगा। दोस्तों इस वीडियो में हम सीखेंगे G A four e commerce tracking for your Shopify store. तो दोस्तों सबसे पहले आपका जो google tag manager है वो आपकी वेबसाइट से कनेक्टेड होना चाहिए। अगर नहीं है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, उस वीडियो को आप जाके देख सकते हैं। और आपका Google Analytics 4 जो है वो आपके google tag manager से कनेक्टेड होना चाहिए और उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए हम डायरेक्ट शुरू करते हैं कि अब Ecommerce Tracking कैसे सेटअप करना है GA4 में। तो उसके लिए आप आ जाइए google tag manager में। दोस्तों टैग मैनेजर में आपका GA4 का कॉन्फ़िगरेशन पहले से होना चाहिए। उसके बाद आप यहाँ न्यू टैग की बटन दबाएंगे, यहाँ अनटाइटल्ड टैग में आप लिख सकते हैं GA4 e-commerce। फिर आप यहाँ पेंसिल के बटन दबाएंगे। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ Google Analytics इवेंट वाली बटन दबाएंगे। इसके बाद आप यहाँ कॉन्फ़िगरेशन टैग में स्क्रॉल डाउन में जाएंगे और यहाँ पे अपना Google Analytics GA4 configuration को सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ इवेंट नेम में यहाँ प्लस के बटन दबाएंगे और इधर से इवेंट को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद थोड़ा नीचे आएंगे, यहाँ मोर सेटिंग्स के बटन को दबाएंगे। इसके नीचे ई कॉमर्स के नीचे आपको सेंड ई कॉमर्स डेटा दिख रहा है, इस पे हमको टिक करना है। यहाँ पे डेटा लेयर लिखा हुआ दिखेगा, उसको एज इट इज रहने दें। इसके बाद हम TRIGGER सेटअप करेंगे, ऐसा TRIGGER जो कि ई कॉमर्स इवेंट्स पे ही TRIGGER हो। उसके लिए हम यहाँ पेंसिल के बटन दबाएंगे, फिर यहाँ प्लस की बटन दबाएंगे और यहाँ अनटाइटल्ड TRIGGER में लिख सकते हैं ई कॉमर्स इवेंट। फिर यहाँ पेंसिल के बटन दबाएंगे। उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आके यहाँ कस्टम इवेंट पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ इवेंट नेम दिख रहा है, फिर ये वाली लाइन कॉपी करेंगे। ये लाइन आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और उस लाइन को कॉपी करके यहाँ इवेंट नेम में हम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और इस बॉक्स पे टिक लगा देंगे जिसके आगे लिखा है यूज रिजेक्स मैचिंग। इसके बाद TRIGGER को सेव कर देंगे और यहाँ टैग को भी हम सेव कर देंगे। टैग को सेव करने के बाद यहाँ पे सबमिट की बटन दबा के इसको पब्लिश कर देंगे, यहाँ कंटिन्यू सेलेक्ट करके। इसके बाद हम हमारे Google Analytics 4 में चलते हैं। Analytics 4 में आप यहाँ रिपोर्ट के बटन दबाएंगे। उसके बाद यहाँ मोनेटाइजेशन वाली बटन को दबा के सेकंड नंबर पे ई कॉमर्स परचेसेस इस पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों आप देख सकते हैं item viewed, item added, item purchased, item revenue, transaction, इस तरीके से आपको पूरा डेटा जो है 48 घंटे के बाद देखने को मिलने लग जाएगा अगर आपके वेबसाइट पर ट्रांजैक्शन हो रहे हैं तो। आपको कोई भी दिक्कत या समस्या है तो आप नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।